जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का डिफेंस हेल्पर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सेना भर्ती को लेकर रक्षा मंत्रालय का एक बड़ा बयान सामने आया है और दोस्तों ये खबर न्यूज अखबार में भी छपी है, अमर उजाला अखबार में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि सेना भर्ती को लेकर पिछले दिनों से संसद में भी इसकी मांग उठ रही है। तो सेना भर्ती क्यों नहीं हो रही थी, ये संसद में मांग की जा रही थी। तो उसके जवाब में रक्षा मंत्रालय की तरफ से राज्यसभा में क्या कुछ जवाब दिया गया, तो वो न्यूज अमर उजाला में दिया हुआ है। तो, तो मैं आप लोगों को सारी जानकारी बताने वाला हूं कि क्या कुछ इसमें दावा किया गया और भर्ती को लेकर क्या कहा गया, नई भर्ती कब से शुरू हो सकती है। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। Telegram group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो अमर उजाला में खबर छपी है, हम आप लोगों को उसे पढ़कर सुना देते हैं कि क्या कुछ राज्यसभा में कहा गया। तो देखिए, मैं वो क्लिप ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए, इसमें क्या कुछ लिखा है कि राज्यसभा में रक्षा राज्य मंत्री बोले, कोरोना की वजह से सेना भर्ती स्थगित, निरस्त नहीं। तो देखिए, यहाँ पर उन्होंने कहा गया है कि सेना भर्ती जो नहीं हो रही थी वो कोरोना की वजह से केवल स्थगित किया गया था, बल्कि उसे निरस्त नहीं किया गया है। अब देखिए, उसमें पूरा डिटेल्स में क्या लिखा है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि केंद्र सरकार ने स्पष्ट किया है कि उसने सेना भर्ती पर रोक नहीं लगाई है। देखिए, यहाँ पर कह रहे हैं कि सेना भर्ती पर कोई रोक नहीं है, भर्ती होगी और कोरोना महामारी की वजह से स्थगित हुई है। राज्यसभा में रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने बताया कि भर्ती के दौरान भीड़ जुटने से वायरस का प्रसार हो जाए। देखिए, यहाँ पर उन्होंने केवल कोविड का हवाला दिया है, बाकी इनके पास और कोई रीज़न नहीं है। केवल कोविड की वजह से बता रहे हैं कि भर्ती नहीं हो रही है, इसलिए भर्तियों को स्थगित किया गया है। यहाँ पर कह रहे हैं कि भर्ती के दौरान भीड़ ज़्यादा जुटने से वायरस का प्रसार न हो जाए, इसलिए भर्ती बंद किया गया है। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे स्टेट में चुनाव हो रहा है, तो वहाँ पर क्या भीड़ नहीं हो रही थी, इनको केवल रैली भर्ती यानी कि जो भर्ती होनी है बस उसी में भीड़ दिखाई देता है। उसके बाद देखिए, भट्ट ने तारांकित सवाल के जवाब में कहा कि महामारी अभी ख़त्म नहीं हुई है। देखिए, इन्होंने कह रहा है कि महामारी ख़त्म नहीं हुई है, सेना भर्ती के लिए बड़े आयोजन होते हैं, भारी भीड़ आती है, इस स्थगन को सरकारी रोक न माना जाए। तो देखिए, यहाँ पर कहा गया है कि ये जो भर्ती नहीं आ रही है इसको रोका नहीं गया है, बल्कि कोविड के वजह से स्थगित किया है। यानी कि ये संसद में भी, राज्यसभा में भी ये वही कोविड का ही हवाला दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक जो यहाँ पर इन्होंने दावा किया है वो क्या किया है कि 2019-20 में हुई थी भर्तियाँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए दो पॉइंट, इस पर ध्यान दीजिएगा कि रक्षा राज्य मंत्री ने बताया कि 2018-19 में सेना में तिरपन हज़ार चार सौ इकतीस सैनिक भर्ती हुए। उसके बाद 2020 में महामारी आई तो 2021 व 2022 में भर्तियाँ स्थगित करनी पड़ी। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि 2018-19 में तिरपन हज़ार सैनिक भर्ती हुए थे और 2020 में भर्ती आई थी किंतु स्थगित कर दिया गया। अब उसके बाद देखिए दोस्तों, इन्होंने क्या कहा है इंडियन एयरफोर्स और नेवी को लेकर। विशेष तौर पर इन्होंने यह कहा है कि 2020, 21 व 21-22 में वायुसेना में क्रमशः आठ हज़ार चार सौ।
तेईस व चार हज़ार छः सौ नौ और नौसेना में दो हज़ार सात सौ बाईस और पाँच हज़ार चार सौ सैंतालीस भर्तियाँ हुई। तो देखिए दोस्तों, अब एक तरफ ये कह रहे हैं कि भर्तियाँ स्थगित कर दी गई। अब शायद आप लोगों को ये पता होगा कि जुलाई में जो इसका एग्जाम हुआ था इंडियन एयरफोर्स का, उसका अभी तक ये रिजल्ट ही नहीं आया है। तो इन्होंने ये किस हवाले से कह दिया कि 2021-22 में 4609 इंडियन एयरफोर्स में भर्तियाँ हुई। तो दोस्तों ये भर्तियाँ कब हुई ये आप ही बता सकते हैं कि अब ये किस हवाले से कह रहे हैं कि 4609 पदों पर इंडियन एयरफोर्स में भर्ती हुई, जबकि आप लोगों को पता होगा कि अभी रिजल्ट ही नहीं आया, कोई भर्ती हुई ही नहीं 2022 में, 2021 से कोई भर्ती हुई ही नहीं। वहाँ पर देखिए, और फिर भी ये कह रहे हैं कि यहाँ पर 4609 भर्ती हुई। तो अब ये किस तरीके से कह रहे हैं ये वही जान सकते हैं। किंतु यहाँ पर देखिए दोस्तों, अभी कोई भर्ती नहीं आई इंडियन एयरफोर्स में एयरमैन के पोस्ट पर। अब बाकी यहाँ पर नेवी में जो भर्ती आ रही थी, इन्होंने नेवी का भी दावा किया है, सो शायद नेवी का भर्ती आ रही है तो वो ऑफलाइन है तो उन्होंने ऐड कर लिया हुआ। किंतु इंडियन एयरफोर्स का जो इन्होंने कहा है कि 4000 और 8000 यहाँ पर भर्ती किए गए, ये दोस्तों किस तरीके से किए गए इन्होंने ये नहीं बताया कि ये भर्ती कब हुई। इन्होंने केवल ये हवाला दिया है कि 8000 और 4000 भर्तियाँ हुई है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो भी जानकारी थी हमने आपको बता दी। और देखिए अब भर्ती कब आने वाली है इंडियन आर्मी, हालांकि नेवी की भर्ती हो रही है, केवल दो भर्तियां इंडियन एयरफोर्स और Indian army की भर्ती नहीं हो रही। तो देखिए दोस्तों, इन्होंने कहा कि कोविड खत्म होने पर हम भर्ती निकालेंगे, तो शायद ये कोविड खत्म होने पर भर्ती निकालेंगे। अब दोस्तों कोविड कब खत्म होगा ये यही लोग जानते हैं कि कोविड कब खत्म होगा, क्योंकि चुनाव में तो कोविड खत्म रहता है, बाकी भर्ती में कोविड रहता है। तो भर्ती में कोविड कब खत्म होगा ये तो सरकार ही बताएगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये जो भर्ती का हवाला दिए हैं इंडियन एयरफोर्स में, ये 8000 और 4000 टोटल 12000 वैकेंसी के जो हवाला दिए हैं, क्या ये बात सही है? तो आप लोग वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये लगता है कि ये न्यूज़ फर्जी है, हमने जो बताया ये फर्जी है, तो दोस्तों ये बिल्कुल सही न्यूज़ है। तो आप लोग यहाँ पर अमर उजाला के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी इसी न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। ये मेरे पास इसका क्लिप था तो मैंने यहाँ से ओपन करके बता दिया। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ, नहीं तो आप लोग इसे बिल्कुल फर्जी मानेंगे। तो चलिए मैं इन जो अमर उजाला की वेबसाइट है उस पर भी ये प्रकाशित है, उस पर ले चलता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हमने गूगल क्रोम ओपन कर लिया। मैं यहाँ से ये सर्च करता हूँ, ये न्यूज़ जो छपी है। तो चलिए मैं इसको यहाँ से सर्च कर लेता हूँ। इसको सर्च करने पर देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल अमर उजाला की बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है। तो देखिए दोस्तों, ये अमर उजाला की वेबसाइट है, इस पर भी ये न्यूज़ छपी हुई है। इसमें क्या बयान कुछ सरकार की तरफ से दिया गया था और न्यूज़पेपर में भी ये छपा हुआ है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं। और लिंक मैं आप लोगों को Telegram group पर दे दूंगा, तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हमने बताया वही सब कुछ इसमें दिया हुआ है, इसमें थोड़ा डिटेल से दिया हुआ है, तो आप लोग इसे डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर सब कुछ सेना में कोविड से पहले जो भर्तियाँ बढ़ी है, सब कुछ हवाला इन्होंने यहाँ पर दिया है। तो क्या कुछ कहा है उसके आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, जो भी जानकारी थी हमने आप लोगों को बता दी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा और, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबको ये पता चल सके। चलिए मिलते हैं हम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।